रोज़मर्रा की दिनचर्या में दिल का बड़ा महत्व है, क्योंकि आपका दिल जब सही होता है तो पूरा शरीर स्वस्थ होता है और मस्तिष्क अच्छी तरह से काम करता है। लेकिन कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि अचानक कोई नाचते नाचते गिर पड़ता है और उसकी मौत हो जाती है। इसके अलावा कोई यदि किसी खुशी में शरीक होने गया है तो उसको भी अचानक दिल का दौरा पड़ रहा है। ऐसी घटनाएँ आखिर क्यों हो रही हैं, क्या है इनके पीछे की वजह और कैसे इनसे पाएं निजात, या पहले से ऐसा क्या करें कि ऐसी स्थिति बने ही ना। हमारे साथ हैं प्रोफेसर रजनीश जोशी जी, जो एम्स भोपाल में पदस्थ हैं। उनसे ही समझेंगे, आज हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
सर, सबसे पहले तो आपसे यही जानना चाहेंगे कि आप भी अभी देख रहे हैं कि अचानक सडन डेथ के मामले ऐसे आ रहे हैं और उसमें यूथ की ज़्यादा भागीदारी है। पहले तो ये माना जाता था कि चलिए कोई बुजुर्ग हो गया एक या उम्र का लेवल है उसके पार कोई जाए तब हार्ट की बीमारी होती है, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि कोई नाचते नाचते ही गिर पड़ रहा है और उसकी विद इन मिनट ही डेथ हो जाती है, या कोई बारात में जा रहा है या फिर कोई रास्ते में जा रहा है, तो ऐसे मामले क्यों हो रहे हैं सर?
ये आ, बहुत ही ज़रूरी चर्चा है जिस पे हम जिस विषय पे हम बात कर रहे हैं। मेडिकल भाषा में इसको सडन अनएक्सपेक्टेड कार्डियोवैस्कुलर डेथ के नाम से अंग्रेजी भाषा में जानते हैं। सडन मतलब आकस्मिक, अचानक से हो जाना, और ऐसी मृत्यु जिसकी हम अपेक्षा नहीं कर रहे हैं। और कई बार इससे पहले भी कई सालों से और कई वर्षों से इस बात पे चर्चा कई देशों में होती रही कि ऐसी आकस्मिक मृत्यु के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो अभी मीडिया में अगर कुछ प्रसिद्ध पर्सनालिटीज़ हैं उनका अधिक चर्चा में आना स्वाभाविक है, लेकिन ये सडन अनएक्सपेक्टेड कार्डियोवैस्कुलर डेथ कोई नई चीज़ नहीं है, ये कई सालों से इस तरह की घटनाएं होती रही हैं। अब बची बात ये कि कब हम कहते हैं कि ये सडन अनएक्सपेक्टेड कार्डियोवैस्कुलर डेथ है, तो व्यक्ति को पहले से अगर कोई भी बीमारी नहीं है और वो व्यक्ति अपना जीवन सामान्य रूप से जो है व्यतीत कर रहा है, पर उसके बावजूद अचानक से बिना कोई और वार्निंग दिए या बिना कोई और चेतावनी दिए अगर मृत्यु हो जाती है तो उसको हम सडन अनएक्सपेक्टेड कार्डियोवैस्कुलर डेथ कहते हैं।
जब ये यंगर एज ग्रुप में, और यंग की परिभाषा है प्रायः 45 वर्ष से कम की उम्र में हो जाए, तो ये यंग व्यक्ति के अंदर और मतलब युवा व्यक्ति के अंदर की सडन अनएक्सपेक्टेड डेथ है। जब इससे अधिक उम्र में हो जाए तो उसको यंग की श्रेणी में नहीं गिना जाता है, क्योंकि मिडिल एजेड और एल्डरली में ऐसी घटनाएँ कई बार सामान्य रूप से होती हैं और कई बार जो है ये हमको आ, मिलती हैं। अब यंग व्यक्तियों के अंदर इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं, ये जानना और ये समझना आवश्यक है।
तो यंग जनरेशन जो है उसी में जैसे कहते हैं एक पहले से ही एक मनोदशा है या इसको मिथक कहें कि 45 से पहले एज तो यंगर्स होते हैं, वो कहते हैं हम ये भी कर लेंगे तो भी कुछ नहीं होगा, अगर हम ज़्यादा मेहनत कर लेंगे तो कुछ नहीं होगा। लेकिन ऐसे क्या एहतियात बरतें दिनचर्या में, चाहे वो यंग हो या बुजुर्ग, तो ज़्यादा फिर कॉन्शियस रहना पड़ेगा, लेकिन यंगस्टर के लिए क्या सलाह है?
बिल्कुल, तो एहतियात से पहले एक थोड़ी सी चर्चा कर लें कि वे कौन से यंग व्यक्ति हैं जिनके अंदर ऐसी सडन अनएक्सपेक्टेड डेथ की चांसेस बढ़ जाते हैं।
बढ़ जाते
इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है फैमिली हिस्ट्री। अगर किसी के भी परिवार में किसी भी व्यक्ति की सडन डेथ हुई है बिना किसी और प्रायः बीमारी के, तो उस परिवार के अंदर इसका होने की आशंका जो है वो अधिक हो जाती है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है फैमिली हिस्ट्री। फैमिली हिस्ट्री के यंग व्यक्ति के अंदर इस तरह की मृत्यु होना। अब चूंकि इसको हम आज पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं कर पाते, फिर भी ऐसे परिवारों में जहां पर ऐसे इंस्टेंसेस हुए हैं, उस परिवार के सभी लोगों को कुछ कॉमन प्रिकॉशंस लेने की आवश्यकता है। उसमें सबसे बड़ा प्रिकॉशन तो है कि बाकी जितनी भी चीज़ें हैं जो हार्ट की बीमारियों को बढ़ाती है, कम से कम इन व्यक्तियों में उन चीज़ों का हम प्रयोग या सेवन ना करें। सबसे बड़ा जो श्रेय है हार्ट की बीमारियों के बढ़ाने का, वो तंबाकू और तंबाकू के प्रोडक्ट्स का है। तो बहुत ही स्ट्रिक्टली कोई भी व्यक्ति जो जिसमें संभावना अधिक है या जिन परिवारों में संभावना अधिक है सडन अनएक्सपेक्टेड डेथ की, और फॉर that matter उन सभी लोगों में जो यंग हैं, तंबाकू और तंबाकू के प्रोडक्ट्स और नहीं सेवन करना चाहिए।
नहीं
और आज तंबाकू के साथ साथ कई और नशे वाली चीज़ों का भी प्रचलन होने लगा है, उसको भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि कौन सा ऐसा पदार्थ किस प्रकार से रिएक्ट करता है इसका कहना मुश्किल होता है। तो सबसे बड़ा जो रोकथाम का के लिए जो चीज़ आवश्यक है वो है किसी भी प्रकार का नशा नहीं करें, तंबाकू का बिल्कुल नहीं करें क्योंकि इसके लिए हमारे पास प्रमाण अधिक हैं, और बाकी भी कोई नशे की चीज़ का सेवन न करें।
वो ये है
ये एक सब मुख्य सबसे बड़ी बात हो गई। दूसरी सबसे बड़ी बात हुई जो जिसके कारण से ये सडन मृत्यु बढ़ रही है। सडन जब हार्ट रुक जाता है उसका मेजर कारण होता है हार्ट को सप्लाई करने वाली ब्लड वेसल के अंदर रुकावट आ जाना। अब वो कई बार हमें तो लगता है कि ये सडनली आ गई, अचानक से आ गई, पर एक्चुअली वास्तव में वह अचानक से नहीं आई है। कई सालों के अंदर धीरे धीरे हमारी हार्ट की जो धमनियां हैं वो सिकुड़ने लग जाती हैं, उनके अंदर फ्लो कम हो जाने लग जाता है। अचानक से तब हमें पता चलता है जब वो पूरा बंद हो गया। तो ये फ्लो जो काफ़ी सालों से धीरे धीरे कम हो रहा है, इसमें एक मेजर जो कंट्रीब्यूशन है, योगदान है, वो है हमारी डाइट और फिजिकल एक्टिविटी का।
फिजिकल एक्टिविटी का।
अगर हाँ बिल्कुल।
जिसे आपने धमनियों का जिक्र किया, तो हमें कैसे संकेत मिलेंगे सर कि हमारी धमनियां जो हैं वो बंद हो रही हैं धीरे धीरे? इसके संकेत भी तो, अलर्ट भी तो होता होगा। आपने कहा कि बड़ा लंबा समय लगता है, अचानक कुछ नहीं होता, लेकिन ये जो धमनियां हैं वो कैसे धीरे धीरे हमें अलर्ट करती हैं कि अब आप अलर्ट हो जाइए, जाइए डॉक्टर से तो कम सलाह लीजिए।
तो अलर्ट का कुछ चीज़ें तो हमारे बचपन से शुरू हो जानी चाहिए। पहली चीज़ है कि गतिशीलता बचपन से बढ़े, खेल कूद को नहीं करें और हमारा वज़न बढ़ना शुरू ना हो। आजकल ये पाया गया है कि जब तक 16-17 वर्ष की उम्र आती है या 18 वर्ष की उम्र आती है, जिसको 18 के बाद हम वयस्क मानते हैं, पर 16-17 की उम्र से ही वज़न बढ़ना शुरू हो गया। अगर हमारे शरीर के अंदर दिखने वाली चर्बी अधिक हो रही है तो मान के चलें कि हमारी धमनियों के अंदर भी चर्बी का जमा होना शुरू हो गया है। आ, इसको हम एक बड़े ही सिंपल तरीके से इसको मापते हैं, वो है कि हमारा आ, पेट की परिधि कितनी है, और अगर ये पुरुषों में 80 सेंटीमीटर से अधिक हो गई है और महिलाओं में अगर ये 90 सेंटीमीटर से अधिक हो गई है, तो इसका मतलब है कि ये फैट, हाँ, ये फैट हमारे पेट में ही नहीं, हमारी ब्लड वेसल में भी कहीं ना कहीं धीरे धीरे से बढ़ना शुरू हो गया है।
डेंजर जोन में है।
तो ये एक चिन्ह है जिसको हम जल्दी पहचान सकते हैं, और इसको कम करने का एक बड़ा तरीका है गतिशीलता बढ़ाना, फिजिकली एक्टिव रहना और आ, हमारा जो बॉडी का संतुलन है उसको मेंटेन रखना।
आहार के बारे में यदि हम बात करें सर, तो कौन से ऐसे आहार हैं जो आप लोग सजेस्ट करते हैं कि ये ज़्यादा सेवन करें बजाय फैट या कोलेस्ट्रॉल बढ़ाने वाले आहार के, तो जिससे आपका कम से कम दिल तो मजबूत रहेगा, और जब दिल मजबूत रहेगा तो शरीर तो स्वस्थ रहेगा ही सर।
तो आहार में कोई चीज़ें हैं जो आजकल एक, जिसको कहें एक महंगा फैट बन गए हैं, जिसको हम हेल्दी डाइट की बात करते हैं, पर अगर वास्तविकता में देखें तो ये महंगा नहीं है। इनफैक्ट जब यंगर एज है, 15, 16, 20, 22 साल तक का जो एज ग्रुप है, इसमें हमको विशेष ध्यान रखना है कि जंक फूड नहीं हो, अधिक तली हुई चीज़ें कम हो, फल और सब्जियों का सेवन अधिक हो। तो ये जो आहार की आदत हमको डालनी है, इसको कम उम्र से डालनी है। तो पहला एक मुख्य भाग है हरी सब्जियां, फल और ताज़ा सब्जियां और ताज़ा फल। दूसरा इसका बड़ा भाग है नमक की मात्रा का कम होना। अब हम कई बार पिछले कई सालों से हमेशा कहते आए हैं कि जो विदेशी जंक फूड है उनमें नमक की मात्रा अधिक होती है, पर अगर हम अपने ही प्रचलित खाद्य पदार्थों की तरफ ध्यान दें तो अचार में भी, पापड़ में भी, पूरी में भी, कचौड़ी में भी, समोसा में भी नमक की मात्रा अधिक होती है। तो अधिक नमक से बचें, क्योंकि नम-, अधिक नमक भी धमनियों को सिकुड़ने का काम करता है।
होती है। सिकुड़ने जी।
तीसरा, जिसका सबसे अधिक महत्व पिछले ही कुछ सालों में पता चला, हाँ, वो है कि जो आ, मीठे शुगर से भरे हुए जो पेय पदार्थ हैं, आ, बहुत सालों तक इस शुगर को थोड़ा दबा के रखा गया और कोल्ड ड्रिंक्स को और कोक को और इवन प्रोसेस्ड जूस को हम हेल्दी या अच्छा मानते रहे।
जी, रिसर्च में सामने अच्छा मानते
पर अभी पिछले कुछ वर्षों में ये और उभर के आया है कि जो शुगर कंटेनिंग ड्रिंक्स हैं, जिसके अंदर हमारी ज़्यादातर सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं, ये इसका जो है सेवन उसको कम करना चाहिए। और ये बचपन से ही शुरू होता है। ये भी हमारे जो ब्लड वेसल्स हैं, धमनियों हैं, उनके ऊपर से प्रतिकूल असर देता है।
जी, खाने का बड़ा महत्व है या बहुत बड़ा रोल है यदि आप अपने दिल को स्वस्थ रखना चाहते हैं या हृदय को। एक और सर समस्या है आम लोगों में कि जैसे कहीं सीने में दर्द हुआ तो लोगों को ये गलतफहमी हो जाती है कि कहीं हार्ट अटैक तो नहीं आ रहा है, या फिर इसमें बहुत सारी ऐसी गलतफहमियां क्या हैं जो आपके पास तो पेशेंट कई आते होंगे तो उनमें से ऐसे भी होते होंगे कि जिनको कुछ भी नहीं होता हो, उनको सीने में दर्द हुआ तो उन्होंने कहा कि पता चला आपने एक गैस्ट्रिक का वो दे दी टैबलेट, वो भी ठीक हो गए। तो ये गलत फहमियाँ क्या हैं दिल की बीमारी के बारे में खासकर जो भ्रांतियाँ फैली हुई हैं?
तो एक आ, सबसे जो मूलभूत चीज़ जो समझ लेने के लिए आवश्यक है वो ये है कि अगर हमारा आ, कई सालों से हम तंबाकू या नशे के कोई और अन्य पदार्थों का सेवन कर रहे हैं, हमारा वज़न सामान्य से अधिक है और हमारी गतिशीलता कम है, तो हार्ट की जो कोई भी लक्षण हो उनको हमें और ज़्यादा सीरियस लेना है। अगर कोई बहुत व्यक्ति जो बहुत अच्छा एथलेटिक है, स्पोर्ट्स कर रहा है, कोई नशे का सेवन नहीं करता है, तो उसके अंदर हृदय के संबंधित लक्षण होना इस बनस्पत उनके जिन लोगों के अंदर रिस्क फैक्टर्स अधिक हैं, उनके अंदर लक्षण होना दो थोड़ी सी अलग बातें हो जाती हैं, चाहे वो लक्षण वैसे ही हों। दूसरी बात है कि किसी भी व्यक्ति में आ, चलते समय छाती पर भारीपन महसूस होना एक बहुत बड़ा प्रमुख लक्षण है जो हमें एक अर्ली वार्निंग देता है। अब ये उस गतिशीलता को अगर हम ध्यान में रखें, ऐसी फिजिकल एक्टिविटी को जो हम सामान्य रूप से नहीं कर रहे हैं। जैसे एक उदाहरण के तौर पे कई बार लोगों को महसूस होता है कि हम ट्रेन पकड़ने स्टेशन पे गए और वहाँ पे सीढ़ियाँ चढ़ने लगे जहाँ पर अभी स्वचालित सीढ़ियाँ या लिफ्ट नहीं है, और पंद्रह बीस सीढ़ी चढ़ने पर छाती थोड़ी भारी लगने पड़ी। उस पर ध्यान ज़रूर दीजिए, क्योंकि इतना level of physical activity expected है कि हम आराम से कर पाएंगे। अब ऐसा भारीपन दो कारणों से हो सकता है। कहीं ना कहीं हमारे हृदय की ब्लड सप्लाई थोड़ी बाधित है, वो अटैक चाहे नहीं भी हो, पर ये एक शुरुआती लक्षण है। दूसरा, कभी-कभी घर के अंदर ही हमने थोड़ा भारी काम किया जो हम आमतौर पे नहीं करते हैं, और उतने भारी काम से भी हमको काम को बीच में रोकना पड़ा, बैठना पड़ा, थोड़ी देर आराम करना पड़ा, मतलब कहीं ना कहीं हमारे हार्ट की ब्लड सप्लाई कम हो रही है। अब ये लक्षण कई बार बहुत ही महीन या बहुत ही सटल होते हैं, जिनको हम ध्यान नहीं देते, दो मिनट बैठते हैं फिर अपना काम दोबारा शुरू कर लेते हैं। पर अगर ऐसे लक्षण उस व्यक्ति में आ रहे हैं जिसके अंदर वैसे भी हृदय की धमनियों के सिकुड़न होने के चांसेस अधिक हैं, उसको और अधिक ध्यान रखना चाहिए और एक अपनी जीवन शैली को बदलना चाहिए और उसके साथ ही साथ डॉक्टर से संपर्क।
लक्षण तो आपने बता दिए सर, लेकिन प्राय होता यह है कि जैसे किसी को ऐसे लक्षण या सिम्टम्स दिखे, वो वो अचानक उसका मेंटल लेवल है या उसके जो आजू बाजू इर्द गिर्द लोग रहते हैं उनका काम नहीं करता, तो ऐसे में क्या करना चाहिए सर? प्राय ऐसा जो प्रिकॉशन इसको कहें कि या थोड़ा सा पहले कुछ ऐसा हो जाए कि जिससे कम से कम उसकी जान बच जाए, ऐसे कुछ उपाय हैं क्या, ऐसा कर सकते हैं क्या?
पहली सबसे प्रमुख चीज़ तो है कि अगर हमारे को शुरुआती लक्षण भी हो रहे हैं तो हम कम से कम एक बार अपने हृदय का परीक्षण करा लें, ताकि उसके लिए हम बचाव की चीज़ों को और अच्छा कर सकें। इसमें कुछ चीज़ें तो जीवन शैली से संबंधित है जिनकी हम चर्चा कर चुके हैं। दूसरा, अगर ऐसे लक्षण उन लोगों में हो रहे हैं जिनके परिवारों में हृदयघात की संभावना अधिक है, तो उनको हम कई बार खून पतला करने की या एस्पिरिन की गोली एडवाइस करते हैं। ऐसे लक्षण अगर उन लोगों में हो रहे हैं जिनका ब्लड प्रेशर या रक्तचाप बढ़ा हुआ है या जिनका शुगर बढ़ा हुआ है, उनको हम किसी भी उम्र में खून पतला करने के लिए एस्पिरिन की गोली का सेवन करने के लिए कहते हैं।
अगर उम्र अधिक हो गई है, 45 साल से अधिक हो गई है, तो वैसे ही हम रिस्क कैटेगरी में आ गए, तो तब हम और सचेत हो जाते हैं अपने हृदय को और बचा के रखने के लिए।
यानी बढ़ती उम्र में तो ज़्यादा चेतावनी आपको मिलेगी और सचेत भी रहना पड़ेगा। लक्षण जिनको रहते हैं सर, वो कभी तनाव मुक्त होकर काम कर सकते, कैसे कर सकते हैं?
अ, अब इसको ये दुनिया भर के लिए ही एक आ, आ, बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है कि ठीक है, हमें पता है कि हम रिस्क में हैं और हमें ये भी मालूम है कि हमको लक्षण हो रहे हैं और हमको काम भी करना है, तो हम ऐसा कैसे करें कि हम उसका मानसिक तनाव न लें पर अपने आप को बचा के भी रखें।
और काम भी करना है।
तो पहली बात तो ये जानना और समझना बहुत ज़रूरी है कि ये सभी चीज़ें हमारे जो हृदय की ब्लड सप्लाई कम हो रही है, ये एक रिवर्सिबल प्रोसेस है, इसको हम ठीक कर सकते हैं और इसको हम नियमित ला सकते हैं। तो पहला तो ये समझना है कि ऐसा नहीं है कि अब हम कुछ नहीं करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, इनफैक्ट हम कुछ और करेंगे तो बेटर होगा। दूसरा सबसे ज़रूरी बात यह है कि हमें एक्सरसाइज टॉलरेंस बढ़ाना है, धीरे धीरे हमें अपनी गतिशीलता बढ़ानी है, अपना वज़न कम करना है। गतिशीलता बढ़ाने में ऐसा न करें कि अचानक से हम बहुत स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज करने लगें, अचानक से हम तीन घंटा चार घंटा जिम जाने लगें, बट धीरे धीरे ग्रेडेड फैशन में अपनी फिजिकल एक्टिविटी बढ़ाएं, वो ज़्यादा आवश्यक है। जो सडन अनएक्सपेक्टेड कार्डियक इवेंट्स हुए उसमें से काफ़ी सारे कार्डियक इवेंट्स होते हैं जब व्यक्ति बहुत स्ट्रेनुअस एक्सरसाइज कर रहा होता है, मतलब उसका हृदय अभी उतनी एक्सरसाइज के लिए तैयार था नहीं और हमने बहुत ज़्यादा जिम पे गए, ट्रेडमिल करने लगे और कुछ कुछ ऐसे भी अभी हाल फिलहाल में भी ऐसे आ, कई सुप्रसिद्ध व्यक्तियों में भी हुए कि ट्रेडमिल करते करते ही वो वहीं पर बेहोश हो गए, गिर गए। तो ध्यान ये रखें कि हृदय की अगर हमको ब्लड सप्लाई बढ़ानी है तो इसको ग्रेडेड फैशन में बढ़ाना है। पहले केवल तेज़ चलना शुरू करें। मान लीजिए हम एक किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो 20 या 25 मिनट में पूरा कर रहे थे, तो अगले एक हफ्ता लगाएं उसको तेज़ चल के हम वही जो डिस्टेंस है उसको हम अब 15 मिनट में कैसे पूरे करें, और केवल ब्रिस्क वॉकिंग से पहले शुरुआत करें। अपने हृदय को तैयार कर लें अधिक फिजिकल एक्टिविटी के लिए। सीधे ही बहुत ही महंगे एक्सपेंसिव जिम पे बहुत अधिक ट्रेडमिल करना ना शुरू कर दें।
जल्दबाजी में थोड़ा सा दिक्कतें हो सकती हैं, क्योंकि यदि डॉक्टर सलाह दे रहे हैं और आपको पता है कि आप एट रिस्क हैं तो फिर धीरे धीरे आगे बढ़िए, जल्दबाजी ना करें। तो हो सकता हो ऐसे में थोड़ा सा यदि दिमाग सही रहे, संतुलन में रहे तो तनाव मुक्त काम किया जा सकता है, जैसे सर ने बताया।
ये सर कैसे जानकारी लगती है कि अब आपका हार्ट जो है वो फेल हो रहा है? कभी-कभी ऐसा होता है कि आंखें भारी हो जाती हैं, कभी ऐसा होता है कि बिल्कुल आपका दिमाग काम नहीं करता है, कभी शरीर पूरा ऐसा बिल्कुल हो जाता है कि शून्य स्थिति में आ जाता है। तो इसके एक थोड़ा सा यदि कोई झटका लगे तो आदमी रेस्ट भी कर लेता है, लेकिन एक थोड़ा ज़्यादा लंबा झटका लग जाए तो फिर सर फिर क्या उम्मीदें हैं कि कुछ बचाव हो सकते हैं? सही समय पर कहाँ जाना चाहिए और कि पहले क्या ऐसा करना चाहिए कि जिससे ठीक हो जाएं, थोड़ा सा रिलैक्स मिले?
नहीं, बिल्कुल सही। अभी तक हमने दो चीज़ों की बात की, उस दो चीज़ों में थोड़ा सा फ़र्क है, ये समझना शुरू कर लें। एक जिसको हम हृदयघात या हार्ट अटैक बोलते हैं, ये एक एक्यूट अचानक से आने वाली स्थिति है जिसमें हृदय को ब्लड सप्लाई करने वाली धमनियां अचानक से रुकावट दे देती हैं। हृदयघात या हार्ट अटैक छाती में दर्द से प्रेजेंट करता है, शुरू करता है और कभी-कभी अचानक से तेज़ सांस चलने लगती है। इसके बनिस्बत एक दूसरा शब्द आपने इस्तेमाल किया जो है हार्ट फेलियर। हार्ट फेलियर एक थोड़ी सी अलग स्थिति है। हार्ट फेलियर में भी हृदय काम करना कम करता है, पर ये हृदय का जो काम करना कम है ये धीरे-धीरे उस गिरती हुई स्थिति तक पहुंचता है। तो हार्ट फेलियर एक क्रॉनिक या एक स्लो प्रोसेस है। हार्ट फेलियर की शुरुआती लक्षण हैं कि अगर हम पहले एक किलोमीटर बिना कोई दिक्कत के चल सकते थे, अब वो चलने का जो डिस्टेंस है वो अब एक किलोमीटर से कम होके मान लो 800 मीटर रह गया या 500 मीटर रह गया। पहले जो हम पांच सीढ़ी आराम से चल लेते थे, अब ऐसा लग रहा है कि दो सीढ़ी के बाद रुकना पड़ रहा है। तो पहला, सबसे पहला लक्षण है कि हमारा फिजिकल एक्टिविटी की कैपेसिटी कम हो जाना, एक।
स्टेमिना कम हो जाता है यदि हम ऐसा कहें तो ऐसा।
हाँ बिल्कुल, एक। दूसरा इसका लक्षण है जो ध्यान में रखना चाहिए वो है पाँव में हल्की हल्की सूजन आने लगना। अगर पाँव में सूजन आने लगती है तो ये एक इंडिकेटर है कि कहीं ना कहीं हार्ट हमारा उतना अच्छा पंपिंग एक्शन नहीं कर रहा है। तीसरा उसके बाद के जो लक्षण हैं वो हैं कि जब धीरे-धीरे सांस करने, सांस फूलने का प्रमाण अगर हमारी सामान्य एक्टिविटी पे भी होने लगे, मान लीजिए घर के अंदर ही हम अभी चल रहे हैं या खाना पका रहे हैं या फिर हम शौच को जा रहे हैं, ऐसी सामान्य जो एक्टिविटीज़ हैं उसमें भी अगर हमारा सांस फूलने लगे तो इसका मतलब ये हार्ट फेलियर थोड़ा एडवांस हो गया है। जिन लोगों में हार्ट अटैक या हृदयघात हुआ है उनमें हार्ट फेलियर होने का प्रमाण या उनमें शंका बढ़ जाती है।
और, और इनकी शंकाएं जो है ना और ज़्यादा पनपें या और ज़्यादा मूर्त रूप ले पाएँ, कुछ हानि हो, इससे पहले डॉक्टर को दिखाएं, यही सलाह शायद आपकी हो।
एक है कि पहले तो अपने लक्षणों को पहचानें, दूसरा अपनी जो जीवन शैली है उसमें सकारात्मक परिवर्तन करें, तीसरा तंबाकू का सेवन और किसी भी प्रकार के नशे का सेवन ना करें।
उसको थोड़ा चेंज करना पड़े। अच्छा, बच्चों में यदि हम लक्षण की बात करें, ये तो हमारा यंग एज की हो गए, सीनियर इससे ज़्यादा यदि 45 से अबव हो जाते हैं तब तो आपने बोल ही दिया है कि इनको तो इतनी रिस्क है कि इनको तो पूरा अपना फिजिकल वो करवाना ही चाहिए, चाहे जैसा भी हेल्थ चेकअप आपका होता रहे तो ठीक है, एक, एक रहेगा, एक मेंटेन रहेगा आपका लेवल। लेकिन बच्चों में सर कैसे पता करें, क्योंकि बच्चों में भी ये डिसीज देखी जा रही है।
आमतौर पे छोटे बच्चों में जो हृदय की बीमारियाँ जिस प्रकार की होती हैं वे बड़े व्यक्तियों से काफ़ी अलग होती हैं। एक तो बड़ा प्रमाण बच्चों के अंदर जो हृदय की बीमारियों का वो है वो है कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़ या हार्ट की बनावट में ही कुछ ऐसी चेंजेस थे जो हमें या तो बचपन में या छोटेपन में ध्यान में नहीं आए और समझ नहीं आए, और जब तक उम्र 12-13 साल 14 साल की हुई तो फिर ये पहचान में आने लगे। इसको जानने का तो सबसे सरल तरीका यही है, बच्चों के अंदर हम और अधिक एक्टिविटी लेवल एक्सपेक्ट करते हैं, पर मान लीजिए कोई बच्चा खेलने नहीं जा रहा है या बाकी बच्चों के जितना फिजिकली एक्टिव नहीं हो पा रहा है, ऐसे बच्चों को हम जल्दी पहचानें। सरकार के माध्यम से अलग-अलग समय पर स्कूल हेल्थ सर्वे किए जाते हैं, जिनके अंदर ऐसे बच्चे जिनकी जिनका फिजिकल एक्टिविटी उतनी अच्छी वो नहीं कर पा रहे हैं, या फिर जिनकी ऊंचाई या ग्रोथ उतनी नहीं बढ़ पा रही है, उनके परीक्षण करवाए जाते हैं, एक बेसिक चेकअप किया जाता है, ताकि इस प्रकार की जो हार्ट की कंडीशन है, जो कंजेनाइटल हैं, वो पकड़ में आ सकें। तो इसके लिए स्क्रीनिंग ही सबसे अच्छा माध्यम है, और पहचानना कि कौन ऐसे बच्चे हैं जो उतने एक्टिव नहीं हैं, तो उसकी उन उस कम एक्टिविटी का कारण देखें, फिजिकल कम एक्टिविटी का कारण जानने की कोशिश करें।
और डॉक्टर से सलाह लें। एक बात और है सर, ऐसे भी प्राय देखा गया, जैसे आपने कहा सडन डेथ, तो वो तो चलते फिरते आदमी गिर गया वो ठीक है, नाचते हुए गिर गया वो ठीक है, ट्रेडमिल करते हुए गिर गया वो ठीक है, वो उधर उसकी डेथ हो गई। लेकिन यहाँ एक और दिक्कत हमने देखी है पेशेंटों में, या बहुत सारे मामले हमारे पास भी ऐसे आते हैं, कोई रात में सोया और वो सोता ही रह गया, पता चला जब उसका पीएम हुआ तो उसका हार्ट फेल हो गया। ऐसा क्यों होता है सर?
तो अभी तक हमने दो चीज़ों की प्रमुखता बात की, जो एक बड़ा भाग है, वो एक तो हमने बात की थी हार्ट की ब्लड सप्लाई की, और दूसरी हमने बात की थी हार्ट फेलियर की, जो धीरे-धीरे हार्ट की मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं। तीसरा एक और भाग है जो हमारे हार्ट को जीवन में जन्म से लेकर मृत्यु तक उसको काम करने में मदद करता है। तो पहला, हृदय एक ऐसा अंग है जो हमेशा चलता है, और अगर वो नहीं चल रहा है तो व्यक्ति जीवित नहीं है। उसको चलाने में मदद करती हैं हृदय के अंदर की तरंगें। एक इलेक्ट्रिक सिग्नलिंग सिस्टम होता है जो हृदय को समुचित काम करने में मदद करता है। ये इलेक्ट्रिक सिग्नल कैसे उत्पन्न हो रहा है इस पे लोगों ने खूब शोध किए, तो ये एक ऑटोमेटिक सिग्नलिंग और इलेक्ट्रिकल सिस्टम एक जनरेट होता है। कभी-कभी ये जो हमारी हृदय की तरंगें हैं वो अचानक से एबनॉर्मल हो जाती हैं, जिसको हम मेडिकल भाषा में रिदम डिसऑर्डर या एरिथमिया या हार्ट ब्लॉक कहते हैं, जिसमें वो एक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी अचानक से रुक गई, नींद में भी रुक सकती है। ज़रूरी नहीं है कि जब हम काम कर रहे हैं या दौड़ भाग कर रहे हैं तभी वो रुकेगी। ऐसी तरंगे एबनॉर्मल कब हुई, इसके भी हमको कभी-कभी कुछ शुरुआती लक्षण मिल जाते हैं, जैसे अचानक से हृदय की धड़कन बैठे-बैठे बिना कारण के बढ़ने लगना, या अचानक से चक्कर आ जाना या गिर जाना, इस वो एक कुछ शुरुआती लक्षण हो सकते हैं जो बताते हैं कि हमारा हार्ट का जो इलेक्ट्रिक सिस्टम है उतना अच्छा काम नहीं कर रहा है।
तो सोते सोते सर बिल्कुल सोते ही रह जाते हैं व्यक्ति,
अ, जब यही चीज़ एक अधिक उम्र में होती है, पिचासी साल नब्बे साल की उम्र में होती है, तो कल्चरली इसको हम कहते हैं कि ये एक शांत मृत्यु है कि व्यक्ति अचानक से नींद में जब सुबह उठा तो वह व्यक्ति जीवित नहीं था। ऑब्वियसली जब यही चीज़ एक कम उम्र में होती है तो आ, हमको अच्छा नहीं लगता है, लेकिन दोनों चीज़ों में प्रोसेस, बेसिक मूलभूत प्रोसेस यही है, ये एरिथमियाज के कारण होता है।
पैनिक होती है।
हृदय की जो इलेक्ट्रिक तरंगे हैं वो कभी-कभी अचानक से जिस तरह से इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होनी चाहिए वैसी नहीं होती। इसमें हृदय को बचा लेने का एक्चुअली समय बहुत कम होता है। हम, हम आमतौर पे कहते हैं जब एरिथमियाज होते हैं या हृदय की इलेक्ट्रिकल सिग्नलिंग जो है वो गड़बड़ होती है, तो हम कहते हैं कि 20 से 30 मिनट के ही समय में अगर आपने हार्ट को बचा लिया तो वो बचा सकते हैं। अगर हार्ट की एबनॉर्मल तरंगों की जो ड्यूरेशन है वो बहुत बढ़ गई तो उसको बचा लेना बहुत मुश्किल होता है।
तब तो बहुत मुश्किल है सर, क्योंकि रूरल जो बेल्ट है उसमें तो बहुत जल्दी मेडिकल फैसिलिटी मिलना या एक्सपर्ट मिलना या विशेषज्ञ मिलना तो बहुत दिक्कत वाला काम है। ऐसे में क्या करें फिर सर, लोग क्या करें यदि उनको लगता है कि इस स्थिति में से?
उसमें, हाँ, उसमें कुछ जो लक्षण हैं जैसे चक्कर आ जाना या अचानक खड़े-खड़े बेहोश होके नीचे गिर जाना, अगर इस तरह के कोई हमको वार्निंग साइंस मिल जाते हैं पहले तो उनको लाइटली ना लें और उसमें देख लें कि कहीं हार्ट की जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है उसमें कोई एबनॉर्मेलिटीज़ तो नहीं है।
ठीक बात है। अब सर जैसे बच्चों की बात की, युवाओं की बात की या वयस्कों की बात की और थोड़ा सा और ओल्ड एज की बात की, इनमें कब कब सर ये सलाह भी हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि कब कब हम मेडिकल विशेषज्ञ से या कब कब हम ऐसे इन्वेस्टिगेशन कराएँ जिससे हम पहले से अलर्ट रहें कि अब हमारा सिस्टम, जो बॉडी का पूरा सिस्टम है वो हृदय प्रॉपर काम कर रहा है या दिल पूरे अच्छे तरह से काम कर रहा है, इसलिए हमें अब ज़्यादा तनाव लेने की ज़रूरत। और हृदय यदि ये जैसे धमनियाँ यदि काम नहीं करती और दिल का जो लक्षण है वो यदि दिखते हैं तो बाकी के कौन-कौन से ऑर्गन हैं वो डैमेज होते हैं?
ठीक। देखिए, एक तो एक ये सत्य है कि हेल्थ जो स्वास्थ्य है वो ज़्यादा कॉमन इवेंट है और बीमारी या जो डिजीज़ है वो एक अनकॉमन इवेंट है। तो अधिक से अधिक लोग स्वस्थ, स्वस्थ रहते हैं और लक्षण रहित रहते हैं। अगर कुछ लक्षण हैं जैसे कि छाती में दर्द होना, चलने पर उतना तेज़ी से या उतना काम न कर पाना जिसकी हमें पहले से आदत थी, तीसरा पाँव में सूजन आ जाना, थोड़ा ही काम करने पे सांस फूलने लगना, आंखों के आगे अंधेरा आ जाना, बेहोशी आ जाना, ये कुछ पांच ऐसे प्रमुख लक्षण हैं। जब ऐसे लक्षण होते हैं तो हमें मेडिकली संपर्क करना चाहिए जानने के लिए ये क्यों हो रहे हैं। इसके अलावा दो चीज़ें और हैं जो अब पूरे देश में और पूरे विश्व में इसको मान लिया गया है कि 30 साल से अधिक उम्र में हर व्यक्ति को हर साल अपना ब्लड प्रेशर मपवा लेना चाहिए। और अब भारत सरकार ने भी लॉन्च किया है कि यूनिवर्सली हर व्यक्ति को हर साल एक बार अपना शुगर मपवा लेना चाहिए। ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिनमें लक्षण ना हो, पर अगर ये आंकड़े, ब्लड प्रेशर का आंकड़ा अधिक आ रहा है और शुगर का आंकड़ा अधिक आ रहा है, तो हमको इन चीज़ों को भी व्यवस्थित करना है। ये भी हमें हृदय से के जो रोग हैं उनसे और इवन सडन कार्डियक डेथ से बचा के रखेंगी।
चलिए डॉक्टर साहब, आपने हमारे लिए बहुत समय निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया। और कुछ ऐसा कि हम आपसे ना पूछ पाए हों, आप हमारे दर्शकों को कुछ सलाह देना चाहें कि अलर्ट रहें, भाई स्वास्थ्य के प्रति तो आपने सचेत कर ही दिया है, और कुछ जो हम ना पूछ पाए हों आपसे?
मेरा सबसे कहना है कि सजग रहना जो है वो आवश्यक है और अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग रहना बहुत ही अधिक आवश्यक है। इसमें सबसे बड़ा जो योगदान है खुद को स्वस्थ रखने में वो है कि चीज़ों को इग्नोर ना करें, एक, और दूसरा बहुत ज़्यादा ऐसी नई-नई चीज़ों से और नए-नए पदार्थों से प्रयोग ना करें जो बहुत कम उम्र में हमें असर करने लगती हैं और फिर उसका असर शरीर में बहुत लंबा रहता है। तो अपने को स्वस्थ रखें, नेचर के जितना पास रखेंगे उतना अच्छा रहेगा।
बिल्कुल, प्रकृति के पास रहें, चलते रहें, घूमते रहें, फिरते रहें, खेल कूद में रहें, यही डॉक्टर साहब की सलाह है। तो हमारे साथ आज देखिए हमने आपकी मुलाकात करवाई प्रोफेसर डॉक्टर रजनीश जोशी जी से, एम्स में हैं और उन्होंने सब बिंदुओं पर बड़ी बेबाकी से हम कहें या सलाह पूर्वक कहें आपको बताया कि आप अपने दिल को यदि स्वस्थ रखना चाहते हो तो क्या कुछ आपको करना चाहिए। लापरवाही तो बिल्कुल ना बरतें, क्योंकि थोड़ी सी लापरवाही आपकी जान पर भारी पड़ सकती है। आज हमारे इस खास कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।